पियात्रा इस वक्त गोरी गंज विधानसवा पहुंची हूई है गोरी गंज विधानसवा वो विधानसवा जहां से बिते दो अर्टेरांसे समाझवधी पार्टी के विधायक है राकिश प्रताप सिंथ और इस बार फिर से वो अपनी जो भूमिका है वो जन्ता की बीच जा कर बता रहा है वो ये बता रहा है कि आखिर उन्होंने बीटे दस सालों में किस तरह से काम किया है और इस बार फिर से जब वो जन्ता की बीच जा रहा है तो ये बताने की कोशिश कर रहा है कि आखिर मौजूदा सरकार में कौन कौन सी वो कम्या रही है जिस पर सरकार ने सही तरीके से काम नहीं किया जिस पर सरकार को काम करना चाहिए था और सरकार को ये जरूर सोचना चाहिए था आखिर उत्तरपदेश के साथ साथ जो ग्रामिड जनका है उसका अविकास कैसे हुए ग्रामिड शेक्रों का विकास कैसे हुए राकिश प्रदाफ सिंग माई साथ इस सब्सक्राइब है सर बहुत सवगत है प्राइम टीवी पर आपका सबसे पहले तो मैं यह पूछना चाहू दफ तारिक को मालूम हो जाएगा इछली बार इफी छेट की जनता ने भार्ते जनता पार्टी की जबानत जब्त करने का काम किया और बफपा की जबानत जब्त करने का काम किया कांगरेव की जबानत जब्त होगी में ना कोई कठनाई है ना कोई लड़ाई है समाजबादी पार्टी के लावा अभी प्रत्याफियों की जबानत जब्त होने जा रहा है और एक तरफा जब्त होगी एक तरफा चुनाव जीतने जा रहा हूं। बहुत है कि इसलीजियों करेशी का जाता हूं। उपसे भी खराब होने जा रही है तो तिहाई बहुमत से जादा फीटों के फार समाजबादी पार्टी की फरकार उत्तर प्रदेफ में बनने जा रही है इसको कोई रोंद नहीं रोक फकता है मैं आपको उदाहरन के तौर पर बता दू कि अमेथी जन्पद में केवल एक फीट हमारी थे इस बार हम चारों फीट हमेथी में जीतने जा रहे हैं एक चीज और है सर लगातार जो सत्ता दाले उसकी तरफ से जो मेनिफेस्टो है जारी किया जो गया था उस पर बात कही जा रही है कि जो हमारा मेनिफेस्टो है वो सबसे बेस्ट है और समाजमधी पार्टी के मनिफेस्टों के बारे में ये कहा जा रहा है कि इस मनिफेस्टों में कुछ भी नहीं है जो बातें कही गई हैं वो धरा तल पर नहीं उतर सकती है तो क्या ये हद तक सही है? क्योंकि जब अभी आप भाशण दे रहे थे को लेटाप फरकार ने दिया कि नहीं दिया 55 लाख महिलाओं को फमाजबादी प्रिंशन इसके पहले की फरकार दे रही थी कि नहीं दे रही थी अपनी ही बिधान फवा में मैंने 35 लुहिया फमगर गाओं कराके एक 25 लोगों को फवा तीन लाग का आवाफ दिलवाया तो जो फमाजबादी पार्टी की फरकार में फमाजबादी पार्टी के नेता कहते हैं उफको वो पूरा करते हैं और भारतिय जनता पार्टी के जो नेता कहते हैं फ़ब उफके उल्टा करते हैं उनको बिलकुल नहीं क खलावा किये हैं, धोका देने का काम किये हैं, किफान को बर्बाद करने का काम किये हैं, मजदूर को और मजदूरी करते हुए भी उनको मजदूरी का अन्फ ना मिले, उनको गरीब करने का काम किये हैं, इन्होंने कुछ नहीं किया है, केवल राम रहीम के नाम पे, इद वक्र ट्रीझेत के नाम पर होली दिवाली के नाम पर संफान कभरिस्तान के नाम पर उत्तर परदेव को पीछे लिजाने का काम किया है। किश्व प्रसाद मौरेया ने भी का कि समाजवादी पार्टी बॉक लाई हुई है। किस तरह से वो समाजवादी पार्टी के पक्ष में वोट करें और किन मुद्दों को लेकर कि वो ध्यान में रखे और जब वोट डालने जाए तो वो समाजवादी पार्टी सैक्ल पर बटन देए। को फैते हुए अपनी पीट पे अंग्रेजों के कोड़ों को फैने का काम किया उनकी आत्मा को भी तकलीफ होगी उनकी आत्मा को पीड़ा होगी। और रही मेरी बिधान वभा का मामला तो मेरी बिधान वभा में फिर्फ जनता एक बात पर ओट करेगी। कि मैं जनता के लिए फुलब रहता हूँ फुलब रहता हूँ और जहां जनता चाहती है वहां उपलब रहता हूँ इसी आधार पे जनता यहां की ओट करेगी। को फफे अपने करीब का पाके ओट करेगी एक तरफा चुनाओ जिताएगी फफी पार्टियों की जबानत चप्त करेगी। कर ली जाए उसकाओ पाटियों की बात कर ली जाए अक्री सवाल मेरा कॉंग्रेस को यहां है को यहाशा आपको दिखता है उनकी बातों में दम पहले तो जो लड़की हूं लड़कती हूं यहीं जूटा जूटा हो गया यह नारे जूटा हो गया वो लड़की नहीं वो औरत हैं दो बच्चों की माहें किसी की पतनी हैं फादी के बाद कोई लड़की नहीं रह जाता वो औरत हो जाती है तो सबसे पहले जूट बोलने का काम किया वो ल परदेफ में फमाप्त हो चुका है दोनों मिलके दहाई में नहीं पहुंच रहे हैं उत्तर परदेफ में पूदे धन्यवाद हम से बात करने के लिए थे पाकिश प्रताफ सिंग्ग जो लगातार जनता के बीच जा रहे हैं जो बार विधायक रहे चुके हैं तीसरी बार की ज जाकर के जन्द समर्थन की माई करते हैं जो काम मौझूदा सरकार नहीं है तो उनकामों पर बहतर तरीके से क्यां प्रता सकते हैं तो आप देख रहे हैं